Hello and welcome back दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP polytechnic entrance exam 2023 में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो कुछ ऐसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं जो आपके पास ज़रूर होने चाहिए। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट काउंसलिंग के समय तक नहीं हुए तो आपका एडमिशन किसी भी हालत में नहीं हो पाएगा, आप 2023 में एडमिशन नहीं ले पाएंगे। दोस्तों इस बार इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की वीडियो हम आपको काफ़ी जल्दी दे रहे हैं। ऐसा इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि कई साल ऐसा होता है कि छात्रों को इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बनाने में बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जिनको बनाने में काफ़ी लंबा समय लग जाता है, 10 से 15 दिनों का समय लग जाता है। और अगर आप वो डॉक्यूमेंट नहीं ला पाए समय पर तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। और अगर 2023 की बात कर ले तो 2023 में बहुत से नए नए चेंजेस किए गए हैं। अगर आपका 2023 में एडमिशन नहीं हो पाया डॉक्यूमेंट के कारण तो आप किसी प्राइवेट कॉलेज में भी एडमिशन नहीं ले पाएंगे। तो चलिए हर एक डॉक्यूमेंट को आपको डिटेल में बताते हैं और अगर आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है या फिर आपको कैसे बनवाना है तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि आपको वो डॉक्यूमेंट कैसे, कहाँ पर और कब बनाया जाएगा। ठीक है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट में हम बात करेंगे Jeecup admit card की। आपके जो एडमिट कार्ड है जिसे लेकर के आप एग्जाम देने गए थे वो एडमिट कार्ड आपके पास होना ही होना चाहिए। अगर आपका एडमिट कार्ड किसी कारणवश खो गया तो उसे आप फिर से वेबसाइट पर से डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है आपका Jeecup रैंक कार्ड, यानी कि आपका जो रिजल्ट आएगा, Jeecup का जो आपका फाइनल रिजल्ट आएगा ना, उसी को बोलते हैं हम रैंक कार्ड। तो ये रैंक कार्ड आपके रिजल्ट आने के बाद ही आपको मिलेगा। इसको भी आपको फोटो कॉपी करा करके रख लेना है या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में आपके फ़ोन में डाउनलोड होना चाहिए। इसके बाद तीसरा जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आता है ये आपके एडमिशन के टाइम चाहिए। एडमिशन के टाइम आपके पास होना चाहिए क्या, अलॉटमेंट लेटर। ये जो अलॉटमेंट लेटर है ना, ये आपके कॉलेज आवंटन होने के बाद, यानी आपको जो भी कॉलेज मिलना होगा वो कॉलेज आपको मिल जाएगा, आपका उसमें एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद ये अलॉटमेंट लेटर आपको साथ में लेकर के कॉलेज में, उसी कॉलेज में जिसमें आपको एडमिशन लेना है वहाँ पर आपको लेकर के जाना होगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आता है वो आपका आता है हाई स्कूल सर्टिफिकेट। दोस्तों अगर आपका अभी तक रिजल्ट नहीं आया हुआ है या फिर आपका कोई बैक वगैरह था, आपका रिजल्ट अभी तक फाइनल जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट और रिजल्ट जो है, मार्कशीट जो है वो आपके पास नहीं है, तो उसे आप किसी भी कैसे भी कर करके उसको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है आपके पास होना ही चाहिए, नहीं तो आपका जो एडमिशन है वो रुक सकता है। काउंसलिंग की प्रक्रिया में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपके पास ये सभी के सभी डॉक्यूमेंट होने ही चाहिए। इसके साथ साथ इंटरमीडिएट का जो डॉक्यूमेंट है वो भी आपके पास सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट जो भी आपका हो वो आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा जो अगला डॉक्यूमेंट होगा इंपॉर्टेंट वो आपका होता है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जिसको बोलते हैं चरित्र प्रमाण पत्र। ये कहाँ से बनेगा? अगर आपके इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं या फिर आप हाई स्कूल के स्टूडेंट हैं, आपने जहाँ कहीं से भी अपनी लास्ट परीक्षा करी है, जहाँ से भी आपने लास्ट पढ़ाई करी है, अगर आप हाई स्कूल के स्टूडेंट हैं या फिर इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं, आपने जहाँ से भी ये पढ़ाई की है ना, आपके उसी कॉलेज से आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है वो तुरंत का तुरंत बन जाता है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आता है कि आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट। इसको बनाने में थोड़ा समय लग सकता है आपको। माइग्रेशन सर्टिफिकेट क्या होता है?
मान लीजिए आप यूपी के स्टूडेंट हैं, यूपी के किसी ज़िले का, यानी मान लीजिए आप यूपी के वाराणसी ज़िले के स्टूडेंट हैं, आपका जो ज़िला है वो वाराणसी क्या है, वाराणसी है। ओके, आपका ज़िला जो है वो वाराणसी है। और जो आप एडमिशन लेना चाहते हैं जिस भी कॉलेज में, आपको जो कॉलेज आवंटन हुआ है, आप जिस कॉलेज में पॉलिटेक्निक करने जा रहे हैं वो जो कॉलेज है ना वो वाराणसी में ही है, तो उस कंडीशन में आपको इनकम सॉरी ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। अगर आप जिस भी ज़िले से हैं और उसी ज़िले में आपको पॉलिटेक्निक का कॉलेज मिल गया तो उन छात्रों को माइग्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन अगर आप जिससे किसी दूसरे ज़िले के हैं, मान लीजिए आप वाराणसी के छात्र हैं, आप वाराणसी हाँ वाराणसी ज़िले के अगर आप हैं और आपको जो कॉलेज आवंटन हुआ है वो लखनऊ में हुआ है, लखनऊ में हुआ है या फिर मिर्ज़ापुर में हुआ है, फिर किसी भी अन्य ज़िले में हुआ है, उस कंडीशन में आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट अवश्य होना चाहिए। अब बात करते हैं ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट बनेगा कहाँ से, तो ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो आपके उसी कॉलेज से बनेगा जहाँ से आपने कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाया है। हाँ, माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है इसको बनाने का कुछ कॉस्ट लगता है, आपके कॉलेज में हो सकता है ये सौ से डेढ़ सौ रुपये चार्ज आपसे ले सकते हैं। इसको बनाने में दो से तीन दिनों का समय आपको लग सकता है। दोस्तों इसके बाद जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आता है वो आपका आता है इनकम सर्टिफिकेट, यानी कि आय प्रमाण पत्र। अब आय प्रमाण पत्र और यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, इसके अलावा आपका है कास्ट सर्टिफिकेट, यानी आय निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र। ये तीन डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो कि सभी छात्र के पास एकदम नए होने चाहिए। नए यानी जो आपका ये डॉक्यूमेंट होता है ना, इनकम, डोमिसाइल और कास्ट, ये तीनों ही तीनों जो हैं वो तीन ईयर के लिए वैलिड होते हैं। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए वैलिड होते हैं। लेकिन आजकल जितने भी लगभग एग्जाम कराए जा रहे हैं, लगभग सभी के सभी एग्जाम में ये बिल्कुल नया मांगा जा रहा है। क्या मांगा जा रहा है? बिल्कुल नया मांगा जा रहा है। तो मैं आपसे बता दूं कि अगर आपके पास डॉक्यूमेंट आपके पास ऑलरेडी है, इनकम सर्टिफिकेट या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जो जो भी डॉक्यूमेंट है आपके पास, ठीक है, इन तीनों में से अगर आपके पास ये दो साल पुराना हो तो आप उसे ज़रूर नया बनवा लें। हाँ, जिनके पास अभी हाल ही में बनवाया है, एक साल केवल हुआ है बनवाए हुए, तो वो छात्र से उनका काम चल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास कम से कम दो साल पुराना हो तो आपसे यही कहूँगा मैं कि आप वो सर्टिफिकेट एक बार फिर से ज़रूर बनवा लें, क्योंकि आजकल जितने भी एग्ज़ाम कराए जा रहे हैं लगभग सभी एग्ज़ामों में जो ये इनकम सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट ये बिल्कुल नया मांगा जा रहा है। तो इसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इसको बनवाने में कम से कम सात से दस दिनों तक का समय लग जाता है। मैक्सिमम समय आपके पास सात से दस दिनों का समय इसमें लग जाता है। ठीक है, तो इस डॉक्यूमेंट को आप एडमिशन से पहले बना लें। आपका जो एडमिशन है इस बार वो आपके एक महीने के अंदर कंप्लीट करा दिया जाएगा। आने वाले एग्ज़ाम होने के बाद एक महीने के अंदर आपका जो एडमिशन है वो प्रक्रिया कंप्लीट करा लिया जा सकती है, इसलिए इन डॉक्यूमेंट को आप ज़रूर बनवा लें। इसके बाद दोस्तों अगला जो आपका डॉक्यूमेंट आता है वो आपका आता है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। क्या है?
ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, जिसको कि टीसी बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है। और ये टीसी जो है वो आपके पिछली कक्षा से आपने जहाँ से भी पढ़ा होगा वहीं से आपको ये टीसी मिलेगा। और दोस्तों एक चीज़ जान लीजिए, अगर आपके पास ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको कोई गवर्नमेंट कॉलेज अगर अलॉट हुआ है, तो उस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपके पास टीसी जो है वो अनिवार्य होना चाहिए। अगर आपके पास टीसी नहीं है तो आपको उस कॉलेज में एडमिशन कभी भी नहीं मिल सकता। हाँ, लेकिन अगर प्राइवेट कॉलेज है तो उसकी बात अलग है। अगर आप प्राइवेट कॉलेज में कुछ भी डॉक्यूमेंट लेकर के नहीं जाते हैं फिर भी आपका एडमिशन वो ले लेते हैं और बोल देते हैं कि डॉक्यूमेंट आप बाद में जमा कर दीजिएगा। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए इच्छुक हैं, गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपके पास ये डॉक्यूमेंट होना ही चाहिए। आधार कार्ड ये सभी के पास लगभग होगा। अगर आपके आधार कार्ड में कोई प्रॉब्लम है, नाम में कोई त्रुटि है, या फिर आपका मोबाइल नंबर अटैच नहीं है, अभी तक लिंक नहीं है, इसके अलावा अगर आपके पिता के नाम में कोई गलती है, हाई स्कूल में कुछ और नाम है, आपके आधार में कुछ और नाम है, इसको ज़रूर चेंज करा लें। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, इसको ध्यान रखिएगा। 2023 में 2023 में जो भी छात्र पॉलिटेक्निक करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं ना, इनमें एक नया रूल लाया गया है। जितने भी पॉलिटेक्निक के छात्र छात्राएँ हैं, जितने भी पॉलिटेक्निक के छात्र छात्राएँ हैं, उनके लिए ये नोटिस है कि अगर आप एडमिशन गवर्नमेंट कॉलेज में ले लेते हैं और अगर आप स्कॉलरशिप का फॉर्म भरते हैं तो स्कॉलरशिप लेने के लिए आपके आधार कार्ड जो है ना वो फुल्ली अपडेटेड होना चाहिए। अपडेटेड यानी उसमें बिल्कुल आपका नया फ़ोटो होना चाहिए। इसके साथ साथ अगर उसमें नाम में कोई भी त्रुटि हुई, कोई भी मोबाइल नंबर में त्रुटि हुई, तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्योंकि इस बार जो भी आधार कार्ड का आपका प्रमाणीकरण होने वाला है ना, वो बिल्कुल जो है ऑटोमेटिक होगा, इसमें कोई भी मैनुअल काम नहीं किया जाएगा। आपके आधार कार्ड को जो है मशीनी द्वारा स्कैन कर लिया जाएगा। अगर इसमें कोई भी त्रुटि पाई जाती है, आपके सर्टिफिकेट से मिसमैच होता है, तो वो ऑटोमेटिक आपके जो स्कॉलरशिप है उसको रोक देगा, ठीक है। तो इसमें आप देख लीजिएगा, बिल्कुल त्रुटि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही आपका एडमिशन होगा उसके तुरंत बाद आपकी स्कॉलरशिप की जो फॉर्म है वो भी भरा जाएगा। अगला जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आता है वो आता है आपका E W S certificate. E W S certificate क्या है? ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट उन छात्र छात्राओं के लिए है जो कि जनरल कैटेगरी का है और उनको टेन परसेंट जो है वो आरक्षण दिया जाता है ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के आधार पर, ठीक है। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो है वो कहाँ से बनेगा, तो आप अपने नज़दीकी जो भी आपका तहसील हो वहाँ से आपके जाकर बनवा सकते हैं, ठीक है। इसको बनाने में कम से कम सात से दस दिनों का समय मैक्सिमम लगता है, ठीक है। तो इसको आप अभी के अभी अप्लाई कर दीजिए ताकि आपका जल्दी से समय पर बन पाए, ठीक है। अब अगला आता है आपका मेडिकल सर्टिफिकेट। मेडिकल सर्टिफिकेट जो है ये आपके नज़दीकी कोई भी जिला अस्पताल हो उससे आप जा कर के तुरंत का तुरंत बनवा सकते हैं। हाँ, इसके लिए भी आपसे कुछ चार्ज लिया जा सकता है, मैक्सिमम आपसे पचास रुपये या फिर सौ रुपये यहाँ पे चार्ज जो है वो ले सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से बनवाते हैं और सॉरी गवर्नमेंट किसी मेडिकल से बनवाते हैं, हॉस्पिटल से बनवाते हैं, तो वहाँ पर कोई चार्ज लिया जाना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी वहाँ पर कुछ चार्ज आपसे ले सकते हैं। ई डब्ल्यू एस के लिए आपको मैक्सिमम पाँच सौ रुपये जो है वो देना पड़ सकता है। हाँ, आपका काम जो है वो तीन सौ, दो सौ में भी हो सकता है।
अगला आपका आता है गैप सर्टिफिकेट। ये क्या है, ये कैसे बनेगा सर? तो देखिए गैप सर्टिफिकेट जो है, अगर आपने बारहवीं तक स्टडी करी है, बारहवीं आपने पास कर लिया है, लेकिन बारहवीं के बाद आपने एक साल कुछ भी नहीं करा, आपने पढ़ाई नहीं करी, और अगले साल आकर के, यानी अगर आपने 2022 में आप पास आउट हैं, आप 2022 के पास आउट स्टूडेंट हैं, ठीक है, 2022 के पास आउट आप हैं और 2023 में आप सीधे एडमिशन ले रहे हैं पॉलिटेक्निक में, तो आपको गैप सर्टिफिकेट की कोई भी आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप 2021 में 2021 के पास आउट हैं, ठीक है, किसी भी कोर्स में, यानी आप टेंथ जो टेंथ लेवल है उसको पास किया है, हाई स्कूल पास किया है 2021 में, और आप टेंथ लेवल का ही एग्ज़ाम में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, या फिर अगर आप 2021 में इंटर पास किए हुए हैं और 2023 में आप पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, तो आपसे पूछा जाएगा कि आपने 2022 में किया क्या, आपका एक साल तो गैप है ना, तो उसके लिए आपको गैप सर्टिफिकेट बनाना होता है। क्या बनाना होता है? Gap certificate. ये सर्टिफिकेट कैसे बनेगा? इसके लिए आप किसी भी, आपके कोई भी कॉन्टैक्ट में कोई भी एडवोकेट हो, किसी भी वकील से आप मिल करके उस पर एक जो है प्रमाणीकरण बनाया जाता है, जिसमें आप लिखेंगे कि मैं प्रमाणित करता हूँ कि मैंने एक साल जो है स्टडी नहीं की है, कोई प्रॉब्लम थी हमें, आर्थिक तो कमी थी, ठीक है, पैसे की कमी थी, या फिर कोई भी त्रुटि जो भी आपको प्रॉब्लम हो उसको देख करके उसमें दिखाना होता है, और ये आपका हो जाता है। इसमें बनाने में कम से कम आपको सौ रुपये का चार्ज इसमें लग सकता है, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट थे। इसके बाद में सबसे लास्ट में आपका आता है फ़ोटो, ठीक है। तो फ़ोटो जो है वो आपके एडमिशन से लेकर के Counseling की प्रक्रिया तक कम से कम आपके पास दस फोटो होने चाहिए, कम से कम दस फोटो, ठीक है। Counseling के समय में आपको कम से कम यहाँ पर चार फोटो जो है वो Counseling के समय पर आपके लग सकते हैं। हाँ, जब आप अपने गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के लिए जाएंगे तो वहाँ पर कम से कम आपके छः फ़ोटो लगते हैं। कितने? कम से कम वहाँ पे आपसे छः फ़ोटो जो है वो लिए जाएंगे। तो इसको लेकर के बिल्कुल क्लियर रहे, फ़ोटो जो है आपके पास कम से कम आप फ़ोटो जो है वो अधिकतम बनवा लीजिए, फ़ोटो की आवश्यकता बहुत ज़्यादा आपको पड़ने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जिसकी कि आपको बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होने वाली है अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, नहीं तो आपका एडमिशन जो है वो रुक सकता है। तो इन डॉक्यूमेंट में जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट हो उनको आप पहले से ही बना के रखिए। अगर आप पूरा मूड बनाए हुए हैं कि हमको पॉलिटेक्निक करना ही है, एडमिशन लेना ही है, तो ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने ही चाहिए, ठीक है। तो इसको ज़रूर बनवा लेंगे। और अगर किसी को कोई डाउट होगा कि सर ये कैसे बनेगा, ये कहाँ से होगा, तो आप हमें कमेंट करके पूछ लीजिएगा, हम आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने का प्रयास करेंगे। Thank you.